आपने अब तक सिर्फ सर्कुलर व्हील्स देखे होंगे। Car, bus, cycle, motorcycle, truck, जहां देखो वहां सर्कुलर व्हील्स दिखाई देते हैं। लेकिन आज हम एक ऐसी कार बनाएंगे जिसके टायर ट्रायंगुलर शेप के हैं। व्हील्स को जनरली सर्कुलर इसलिए बनाया जाता है क्योंकि सर्कल को हम कैसे भी घुमा लें, इसकी रोड से दूरी हमेशा समान ही रहती है, यानी हर डायरेक्शन से सर्कल की विड्थ सेम रहती है। अगर कोई और शेप लेंगे तो हमारी गाड़ी ऊपर नीचे होती रहेगी। इन शेप्स की विड्थ बदलती रहती है, जैसे स्क्वायर के केस में यहाँ विड्थ साइड के बराबर है, यहाँ पर डायगोनल के बराबर है जो साइड से बड़ा है। पर ऐसी कुछ नॉन सर्कुलर शेप्स भी हैं जिनकी विड्थ सेम रहती है। इस कार के टायर्स भी कुछ ऐसे ही हैं, इसको हम Reuleaux Cars कहते हैं। और आप देख सकते हैं कि ये बिना ऊपर नीचे हुए एकदम आराम से चल पा रही है। इसे पहले बना लेते हैं, फिर ये समझेंगे कि इस तरह के व्हील्स होते हुए भी ये कार स्मूथली कैसे चल पाती है। और इसी प्रोसेस में हम सर्कल और ट्रायंगल के साथ-साथ और भी बहुत सारी मैथमेटिकल शेप्स के बारे में अपनी समझ बढ़ाएंगे। इन ट्रायंगल जैसे दिखने वाले स्पेशल व्हील्स को हम Reuleaux Triangle कहते हैं और ये शेप हमें इक्विलेटरल ट्रायंगल से मिलती है। ट्रायंगल के तीनों वर्टिसेस से अगर हम सर्कल बना दें जिनका रेडियस ट्रायंगल की साइड के बराबर हो, तो हमें बीच में ये Reuleaux Triangle मिल जाएगा। इस ट्रायंगल की खास बात यह है कि सर्कल की तरह इसकी विड्थ भी सेम रहती है। नॉर्मल ट्रायंगल के लिए ये विड्थ चेंज होती रहती है, इधर से विड्थ नापे तो कम है और इधर से नापे तो ज़्यादा है, पर Reuleaux Triangle को जिस भी डायरेक्शन से नाप लें इसकी विड्थ हमेशा सेम रहती है, यानी इन दोनों पैरेलल लाइंस के बीच की डिस्टेंस चेंज नहीं होती। और हमारी कारें स्मूथली इसलिए चल पाती हैं क्योंकि ऊपर वाले सरफेस और रोड के बीच की दूरी हमेशा समान रहती है। अब ये देखते हैं कि इस शेप में ऐसी क्या खास बात है जिस वजह से दूरी समान रहती है। Reuleaux Triangle को रोल करते टाइम किसी भी पॉइंट पर हमेशा एक प्लेन इसके वर्टेक्स को टच कर रहा है और दूसरा इसकी आर्क को। अब चाहे इस आर्क पर हम कहीं पर भी हों, वहाँ से वर्टेक्स की दूरी हमेशा कांस्टेंट रहती है। तो हमने सेम विड्थ की दो शेप्स तो देख ली, पहली ये सर्कल और दूसरा ये Reuleaux Triangle. ऐसे ही अगर हम रेगुलर पेंटागन के पांच पॉइंट्स पर सर्कल बना दें तब भी हमें सेम विड्थ की शेप मिलेगी, और ऐसे ही सेवन साइड के साथ हेप्टागोन एंड सो ऑन। यानी कि हमें सभी शेप्स रेगुलर पॉलीगन से मिल रहे हैं जिनमें ऑड नंबर ऑफ साइड्स हैं। इवन साइडेड पॉलीगन से हम कांस्टेंट विड्थ की शेप्स नहीं बना सकते। अब सवाल ये आता है कि सर्कुलर व्हील्स की जगह हम इन शेप्स को क्यों नहीं यूज़ करते। Reuleaux Wheels में विड्थ तो कांस्टेंट है, लेकिन इसके सेंटर या एक्सेल से ज़मीन की दूरी कॉन्स्टेंटली चेंज होती रहती है। यानी ये लकड़ी का फट्टा तो सेम डिस्टेंस पे ही रहता है, पर ये एक्सेल ऊपर नीचे होती रहती है। इसके लिए हमने अपनी Reuleaux Car में ये स्लॉट छोड़ा है, जिससे कि एक्सेल को ऊपर नीचे जाने की जगह मिल जाए और कार आराम से चलती रहे। इन Constant Width शेप्स की एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि इन सभी का पेरीमीटर सर्कल के पेरीमीटर के बराबर होता है। यानी ट्रायंगल, पेंटागन, हेप्टागन कोई भी Constant Width वाली शेप लें, अगर सबकी विड्थ सेम है तो उनका पेरीमीटर भी सेम होगा और वो सेम विड्थ वाले सर्कल के बराबर होगा। रूलो पॉलीगन की शेप के सिक्के भी बनाए जाते हैं। देखने में तो वो कूल लगते ही हैं, साथ साथ जो वेंडिंग मशीन्स होती हैं वो सिक्के को उसकी विड्थ देखकर आइडेंटिफाई करती हैं। मान लीजिए हमने स्क्वायर शेप का सिक्का डाल दिया तो मशीन कंफ्यूज हो जाएगी, क्योंकि वो सिक्का कभी उसे बड़ा लगेगा कभी छोटा, क्योंकि सिक्के की विड्थ ओरिएंटेशन के हिसाब से चेंज हो जाती है। और सर्कुलर सिक्कों की बजाय इनका एरिया भी कम हो गया तो इनको बनाना सस्ता पड़ता है। एक फेमस सवाल जो काफ़ी जॉब इंटरव्यूज़ में पूछा जाता है कि सुअर होल या ड्रेन होल के कवर गोल ही क्यों होते हैं? क्योंकि सर्कुलर कवर कभी भी सर्कुलर होल के अंदर नहीं गिरेगा, चाहे हम इसको कैसे भी घुमा लें। जबकि ये बात दूसरे शेप्स के लिए पॉसिबल नहीं है। जैसे स्क्वायर होल पे अगर स्क्वायर कवर होता तो जैसे ही हम इसको घुमाकर डायगोनली ओरिएंट करते ये अंदर गिर जाता। लेकिन अगर Reuleaux Triangle या कोई भी Constant Width की शेप का होल और कवर होगा तब भी ये अंदर नहीं जाएगा। ये तो हमने 2D में Constant Width वाले शेप देखे, क्या हम 3D में भी ऐसे शेप बना सकते हैं जिनकी Constant Width हो? एक सीधा सा आंसर तो ये स्फीयर है। स्फेरिकल बॉल्स पर हम इस लकड़ी के फट्टे को रख दें तो कैसे भी घुमा लें, हाइट सेम ही रहेगी। लेकिन सरप्राइजिंग बात यह है कि हमने जो भी Reuleaux Triangle देखा उसको अगर घुमा दें तो हमें जो शेप मिलेगा वो भी Constant Width की थ्री डी शेप मिलेगी। ऐसे ही हम बाकी Constant Width की शेप के साथ भी करते जाएंगे और हमें अलग-अलग तरह की थ्री डी शेप्स मिलती जाएंगी जिनकी विड्थ कांस्टेंट ही होगी। Reuleaux Triangle को घुमाने पर हमें स्क्वायर शेप मिलती है, यानी हमारे पास अगर ड्रिल बिट हो तो हम उससे स्क्वायर शेप का होल कर सकते हैं, क्योंकि जब ये Reuleaux Triangle घूमता है तो ये एक स्क्वायर के सारे साइड्स को टच करते हुए घूमता है। अंत में कविता याद आ रही है, रहिमन रुलो राखिए भूल जाइए गोल, गाड़ी भी सीधी चले बुद्धि को दे खोल। इन Constant Width शेप की एक और इंटरेस्टिंग बात यह है, एक हाथ में ले लेती हूँ, इन Constant Width की विड्थ इन Constant Width शेप्स की स्लॉट छोड़ा है, जिसकी वजह से जिससे जिससे एक्सेल के ऊपर नीचे जाने की जगह मिले।